हेलो गाइज, इस वीडियो में मैं एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि apfc के रिगार्डिंग एक अपडेट हमें मिल चुका है, जो कि फाइनली notification कब आएगा और ये क्यों नहीं आ रहा था उसके बारे में आज हम क्लियरली पता चल गया है। और exam date कब होगी ये महीना भी हमें पता चल चुका है और age limit क्या होगी उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बताएँगे। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, आपको अगर पूरी जानकारी चाहिए तो इसके रिगार्डिंग। देखिए गाइज, मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था, मैंने कहा सबने ही बताया था कि apfc का और epfo, ई और एओ का जो एग्ज़ाम है कंबाइन होने वाला है, लेकिन ये एग्ज़ाम कंबाइन नहीं होगा। अभी की चौदह तारीख की, चौदह जनवरी की थोड़ी देर पहले की लेटेस्ट अपडेट है ये कि ये एग्ज़ाम कंबाइन नहीं होने वाला है। epfo डिपार्टमेंट ने यूपीएससी को मंजूरी नहीं दी है और यही वजह है कि यूपीएससी को मंजूरी नहीं मिली थी तो इसका जो notification था डिले हो रहा था और फाइनली इसको मंजूरी नहीं दी है कि यूपीएससी को क्लियरली बोल दिया कि भाई आप apfc का notification अलग से निकालो और ई और एओ का notification अलग से निकालो। तो इन, तो इस सब के बारे में हम डिटेल से इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आपके सामने। तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करें, शेयर करें हमारे चैनल को और हमें सपोर्ट करें। तो दूसरी बात यह है कि age limit की, देखिए गाइस, age limit के बारे में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन था पहले जब कि इसमें ये मैंने आपको बताया था, मैंने कहा कई सारे लोगों ने भी बताया था epfo का और ईओए का एग्ज़ाम कंबाइंड होगा, तो उस पर भी थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा था, सिलेबस पे भी कन्फ्यूजन हो रहा था। तो अब क्लियर बातें हो चुकी हैं, apfc का जो सिलेबस वो चेंज नहीं होने वाला है, प्रीवियस सिलेबस ही रहेगा। अगर आपको उसके रिगार्डिंग हमसे कोई अपडेट लेनी है तो आप हमें बता सकते हैं। और मेरा टेलीग्राम ग्रुप है यूपीएससी नॉलेज ग्रुप, सारे apfc के जितने भी पेपर हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा और जितनी भी लेटेस्ट अपडेट होती है हम सब कुछ इस अपने टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट करते हैं। तो जहाँ तक बात है age limit की, age limit 35 होने वाली है, ये थर्टी वन, थर्टी टू नहीं होगी, 35 रहेगी, ये ध्यान रखना है आपको। और exam date जो है, बहुत लोग क्वेश्चन पूछते हैं, अब मुझसे क्वेश्चन मत पूछना है कमेंट में जाके कि exam date कब होगी, कि इसकी exam date है जुलाई में, जुलाई में इसकी exam date है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि apfc की जो exam date है वो प्री के बाद होगी और मेन से पहले होगी। तो इसकी जो exam date हमें मिल चुकी है, जुलाई में इसका एग्ज़ाम आपका हो जाएगा। और ई और एओ का जो एग्ज़ाम है वो आपका अक्टूबर में होगा। तो ये आपके सामने मैंने बड़ी अपडेट दोनों ही बता दी है। ई और एओ का जो नोटि, पहले ई apfc का notification आएगा, तो आप समझ लीजिए कि जुलाई में जब आपका जब पेपर होगा तो तीन महीने के आसपास कर आपको तीन चार महीने का पहले टाइम मिलता है, तो आपका notification अब कभी भी निकल सकता है। अब एग्जैक्ट अभी मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है कि इसका notification किस तारीख को निकलेगा, लेकिन ये चीज़ मुझे मिल गई है कि दोनों अलग-अलग notification निकलेंगे, apfc का और epfo, ई और एओ का, दोनों का अलग-अलग notification निकलेगा, क्योंकि इनके ग्रेड पे भी अलग है और दोनों में सिंपल ग्रेजुएशन मांगी गई है। बड़ी अपडेट में गाइज आपको बता रहा हूँ इस सबसे पहले, क्योंकि ये आपको देख लेना जब notification आएगा तो आप ये समझ जाएंगे ना कि कौन सही बोल रहा है कौन गलत बोल रहा है।
हालांकि मुझे पहले सोर्सेज से इन्फॉर्मेशन दूसरी मिली थी, लेकिन अब मुझे कंफर्म ये हो चुका है मेरे दोस्त के थ्रू कि भाई ये जो epfo डिपार्टमेंट ने इसको मंजूरी नहीं दी है यूपीएससी को कि आप अलग अलग एग्जाम कंडक्ट कराइए, क्लियरली बोल दिया है। तो गाइज फिलहाल तो मुझे यही इन्फॉर्मेशन मिली है। और आपसे मैं एक बात कहना चाह रहा हूँ कि आप प्लीज़ जनरल स्टडी की तैयारी करो, करंट अफेयर की तैयारी करो। जुलाई में आपका पेपर होने वाला है, तो जुलाई में जैसे ही आपका पेपर होगा तो आपको पेपर से मतलब, अगर पेपर अच्छा नहीं हुआ तो कोई मतलब नहीं रह जाएगा इसका notification के इतने सारे वीडियो देखने का। तो अपना पूरा मेन फोकस अभी से लगा दीजिए। जुलाई में ही आपका पेपर होगा apfc का, अक्टूबर में पेपर होगा आपका ई और ए का। ए पी इसका जो apfc का जो notification है वो एक सौ उनसठ वैकेंसी पे आने वाला है और ई और ए का जो जो notification है वो 418 पोस्ट पे आने वाला है। कंबाइंड वे notification नहीं आएगा, अलग अलग notification आएगा, मैं फिर से आपको बता रहा हूँ। और किसी भी गवर्नमेंट जॉब और apfc या ई और ए के लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम ग्रुप है यूपीएससी नॉलेज ग्रुप, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए, कट ऑफ वगैरह के बारे में जानना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो गाइज ये मेरी तरफ से आपके लिए बड़ी अपडेट थी जो मैंने आपको बता दी है। और इसका सिलेबस क्या होगा, ए जी और किस तरह के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आए थे, उन सब के बारे में मैं डिटेल से एक वीडियो बनाने वाला हूँ। अब apfc का काउंटडाउन शुरू हो चुका है, आप भी रेडी हो जाइए। तो गाइज ये मेरी तरफ से आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। नमस्कार।